इसाबेला कहा है कि किसी को भी पता नहीं था उसे ढूंते हुए उसका ब्रदर विक्टर ये सीशोर तक आया उसे बताता है कि उसका boyfriend आया हुआ था इसाविला बोलती है कि मदर को ये सब बात नहीं पता चलनी चाहिए उसकी मदर उसे बहुत सारे questions पुछेगी और ये उसे अच्छा नहीं लगता और एक problem ये भी है कि इसाविला फ्रेंच है और उसका boyfriend जर्मन ये बात जब किसी को पता चलती है तो क्रिंजी मूमेंट हो जाता है तो इसलिए चुबा कर रखना चाहती है इसाविला चाहती थी कि मदर को पता ना चले पर मदर को पता चल चुका है मदर इसाविला को कहती है कि एक रात हो हमारी family के साथ डिनर कर सकता है इसावेला के थी है कि वो इतना स्मार्ट नहीं है मैं उसे कही भी invite नहीं करना चाहती इसावेला का boyfriend बीच पर था तो वो भी वहाँ पोज गई boyfriend का नाम Felix है Felix इसावेला के पास आता है रात में एक party होने वाली है तो उसमें उसे invite करता है वो पार्टी में तो जाना जाती है पर अगर सब के सामने गए तो प्रालम आ सकता है उसका परदर उसकी फैमिली को डिस्ट्राइक करता है और इसावेला पीछे के दरवाजे से निकल जाती है इसके बाद हम देखते हैं कि इसावेला और फिलिक्स ये दोनों बीच पर वॉक करते हैं आइस क्रिम खाते हैं बीच की सैंड पर हैंग आउट करते हैं ये दोनों फिर यहीं इंटिमेट हो जाते हैं इसावेला का यह first time था रात में फिलिक्स इसावेला को घर तक छोड़ने की लिए आता है इसावेला का brother वरेट था तो इसावेला के room में ही सो रहा था उसे actually पता था कि आज इसावेला क्या करने वाली है यह brother sister एक दूसरे के साथ transparent है विक्टर इसाबेला से बोच्छता है कि वो कैसी है पर इसाबेला उसे वहाँ से निकल जाने के लिए गहती है उसकी लिए ये ज़रा अजीब एक्सपिरियेंस था एक दो दिन में इसाबेला का 17 पड़्डे आता है यहाँ सेलिबरेशन के लिए उसने फिलिक्स को नहीं बुलाया यह समर चल रहा था अपने फादर से मिलने के लिए यहाँ वो आई हुई थी एक्च्छल में उसकी मदर और फादर का डिवास हो चुका है तो हर समर वो अपने फादर से मिलने के लिए यहां आती रहती है उससे पदा था कि उसकी और फिलिक्स की रिलेशनशिप जदा आगे नहीं जा सकती है वैसे भी उससे सिर्फ वो यूजी कर रही थी जब वो फिर से अपने घर रिटन हो रही है तब रस्ते पर उसे फिलिक्स देखता है पर वो फिर से मोड कर भी नहीं देखती है लाइफ के साथ आगे बढ़ जाती है इसके बाद हम डारेक्ली ओटम सीजन देखते है बहुत सारा टाइम गुजर चुका है इजाबेला अपने एक लाइंट से मिलने के लिए होटेल में आई हुई है वो पैसों के लिए आजकर लोगों के साथ सोती है आजकर उसका क्लाइंट एक बहुत ही बुड़ा आदमी है वो जब Isabella को देखता है तो कहता है कि तुम्हारी age तो तुमने बहुत ही जादा वताई थी उसे वो underage लगती है Isabella भी कहती है कि तुम भी तुम्हारे photo जैसे नहीं हो उसने एक online website पर register किया था जिससे उसे client मिलते है इसी वज़े से इन दोनों को जो info मिली है कि obviously जरा सी गलत है ये जो अब hotel का client है इसका नाम है George George फिर Isabella को उसके पास बैठने के लिए कहता है उससे हो पोचता है क्या तुम student हो Isabella गेती कि हाँ वो गेता है कि आज कल हालत ही खराब चल रहे है George फिर Isabella को उसके पास बैठने के लिए कहता है उसे सहारता है और बोलता है कि तुमारी eyes बहुत ही beautiful है इन में एक अजीब सा दर्थ है इसके बाद ये दोनों intimate हो जाते है इसके बाद हमें directly Isabella का classroom दिखाया जाता है इस classroom में एक poem पर discussion चल रहे है वो poem क्या थी ये important नहीं है क्योंकि इस discussion से इस movie की story पर एक background commentary की जाती है इसमें से एक लटका कहता है कि summer था summer में आपको joyful एक happiness मैंसूस होता है उसमें जो नशा है इसके बारे में poem थी दुसरा लटका कहता है कि ये poem joy और sadness के बारे में है एक adventure हुआ पर उसके बाद भी आप अकेले ही रहे गए इसमें से दुसरी लटकी कहती है कि ये poem प्यार ढूनने के बारे में है अगर हम movie की situation देखे तो इसावेला ये सब क्यों कर रहे है ये भी यहाँ से define होता है summer खतम हो जाने के बाद इसावेला को एक adventure चाहिए था इसलिए वो ये सब कर रहे है इसमें और एक mini निकल कर आता है ये सब वो कर रहे है पर फिर भी sad है वो कुछ ना कुछ तो सही ढूड़ना चाती है पर अभी तक उसे कुछ भी मिल नहीं रहा इसावेला के class में एक लड़का उसे पसंद करता है पर उसे वो ज़्यादा भाव नहीं देती है इसावेला continuously अलग-अलग client से मिलती रहती है एक businessman उसे hire करता है सिर्फ अपने आपको please करता है पर उसे touch भी नहीं करता उसे वो पूरे पैसे नहीं देता इसावेला उसे बुछती है तो गहता है कि तुम्हारी इतनी ज़्यादा prize नहीं है वो उस पर कुछ भी करनी पाती है एक दिन उसकी मदर उसे ठेटर ले जाना चाती है पर इसावेला गहती है कि मुझे बहुत सारा study करना है मैं नहीं आ सकती है उसकी मदर उसे समझाती है कि जब मैं तुम्हारी एज की थी तो बहुत मज़े करती थी पार्टीज में जाती थी अलग-अलग चीजे ट्राय करती थी ये conversation थोड़ी सी quirky है क्योंकि इसावेला क्या करती है इसके बारे में मदर को कुछ भी idea नहीं है जब एक ठेटर पहुचते है वहाँ पर इसावेला को उसका client जॉज दिखता है वो एक तुसरी लड़की के साथ वहाँ आया हुआ है इंटर्वल में इसावेला उसके सामने जाकर उसे dirty look देती है यहाँ पर इसावेला नोटिस करती है कि उसकी मदर उनके family friend के साथ flirtitiously बात कर रही है उसे लगता है कि उसकी मदर का affair चल रहा है Already इसावेला को उसके stepfather और मदर के साथ रहना पड़ता है थोड़ी दर में इसावेला को जॉज का message आ जाता है इसके बाद यह regularly मिलने लग जाता है एक दिन वो जॉज से पुछती है कि ठेडर में तुम्हारे साथ वो लड़की कौन थी जॉज कहता है कि वो मेरी daughter थी बहुत सालों तक हमने एक दुसरे से बात ने की थी अब मैं हम दोनों में relationship सुतारना चाहता हूँ इसलिए मैं उससे मिलता रहता हूँ जॉज इसावेला उससे पुछती है क्या तुम अच्छे husband हो वो गयता है कि मैं try करता हूँ जॉज इसावेला से भी उसके बारे में पूछना चाता है पर वो कुछ भी बताती नहीं इस बार जब वो intimate हो रहे थे तो अचानक से heart attack की वज़े से जॉज की डेथ हो जाती है इसावेला बहुत डरती है उसे बचाने की कोशिश करती है पर करनी बाती है वो जल्दी से वहाँ से भागने की कोशिश कर रहे थी पर बात्रूम में वो गिर गए उसके सर पर थोड़ी सी चोट आती है यही bathroom में George कुछ performance की गोलिया लेता था, ये भी उसे मिलती है, इनी गोलियों की वज़े से उसे heart attack आ गया, पुलीस को पता चलने के बाद investigation होती है, directly Isabella की mother, Sylvia के पास पुलीस आते हैं, Isabella क्या करती है, इसके बारे में सब कुछ बताते हैं, जो incident हुआ था, इसके बारे भी भी मदर को पता चलता है, मदर पहले तो बिलिव नहीं कर पाती, उसे लगता है कि Isabella ये सब नहीं कर सकती, जब पुलीस उसे सब सबुत दिखाते है, Isabella जीजीस होटेल में जाती थी, वहाँ कि CCTV कैमेरे से निकाले हुए image जब वो देखती है, तब उसे शौक लगता है, पुली Isabella इंटरनेट से क्लाइन ढूंदी थी, ये सब पता चल जाता है, Isabella ने सब कुछ पैसे सेव करकर रखे थे, ये सब पैसे भी उन्हें मिल जाते है, जब Isabella घर पर आती है, तो उसकी मदर उसे बहुत मारती है, उसे पूछती है, तुमने किया क्यों, Isabella उसे कुछ भी नहीं एक्च्वल में, कोई एक आत्मी ने अप्रोच किया था, उसने उसके साथ सोने के लिए Isabella को एक डील दी, अपना नंबर देखकर वहां से हो चला गया, Isabella गहती है कि मैंने सोचा और मुझे लगा कि मुझे ट्राइ करना चाहिए, जब वो उस आत्मी के साथ थी, तो उसे पहली बार वो अपने फर्स बॉइफरेंड के साथ थी, तभी उसी कुछ भी फील नहीं हुआ था, वो गहती है कि फर्स टाइम यह सब करना मुझे अच्छा नहीं लगा, पर बाद में मुझे फिर से करना चाहिए ऐसा लग रहा था, उसने फिर एक सेकंड फोन ले लिया, उसे से हो क्लाइन्ट से बात करती थी, लेडि ओफिसर उसे पूछती है क्या तुम कंटिन्यू करने वाली हो, इसबेला कहती है कि मुझे पता नहीं है, ओफिसर उसे समझा थी है कि यह बहुती डेंजरस था, तुमारे साथ कुछ भी हो सकता था, इसब बात को लेकर इसब बहुत ही अपसेट है मदर इसावेला को थेरपिस्ट के पास लेकर आती है मदर कहती है कि इसे पैसों के कोई भी ज़रूरत नहीं थी इसे बॉगिट मने देती हो इसे जो भी चाहिए यह वो बाई कर सकती है इसावेला के फादर भी उसे पैसे सेंड करते रहते हैं इनमें डि इसावेला को वो बेबिसेट करने के लिए पुलाते हैं जब रात में वो घर पर आते हैं तो अजबन कहता है कि मैं इसावेला को छोड़ कर आता हो पर वाइफ को इसावेला की बार में पता है वो उसे खुद घर छोड़ने के लिए आती है उसके स्टेब डाड टिवी कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम एक टीनेजर हो तुम कुछ एक्सप्रिमेंट करना चाहती थी तुम्हारी मदर को तुमने बहुत हर्ट किया है इजावेला अपने स्टेफ फादर से भी फ्लड करकर बात करे थी मदर ने जब एदेखा तो गुसे में फादर को लेकर वो चल प्यू कर दिया वो गहती है कि मैं जॉज से बहुत बार मिली थी तेरे पिस पुछता है कि क्यों वो गहती है कि वो बहुत ही स्वीट था उसे वो अच्छा लगने लग गया था उसे मुझसे ज्यादा कुछ चाहिए नहीं था वो हमेशा मुझे सहला अता रहता था जिस दि अभी राध नेकसे में हम देखते है इजावेला की फ्रेंड का बरेक अप हो चुका है वो से चेरप करने के लिए राध में पार्टी में जाने वाले हैं इस पार्टी में उसे अच्छा नहीं लगता वो ज़रा साइलेंस के लिए बाहर आ जाती है उसका क्लास्मेंट एलेक में घुमते हैं पैरिस का फेमस ब्रीज दे लव लॉक ब्रीज इसको भी विजिट करते हैं इनकी डेट बहुत भी ब्यूटिफुल थी इसके बाद मूवे में स्प्रिंग आता है और एक सीजन बदल चुका है अलेक्स और इसावेला अब रिलेशन्शिप में हैं इसे हमें प पास अभी भी उसका दूसरा मोबाइल है इसे ओन करकर देखती है तो उसकी प्रिवेस क्लाइंट से बहुत सारे मैसेजस उसे आए हुए है एक मैसेज जॉज की वाइफ की तरफ से है उससे मिलना चाहती है जहाँ पर जॉज और इसावेला मिलते थे वही पर यह मिलते है ज तुमारी जैसे इतनी ब्यूटिफुल लड़की से प्यार करते-करते हो मर गया इससे अच्छी डेथ क्या हो सकती है वो कहती है कि तुम बहुत ही ब्यूटिफुल हो तुम में एक दर्थ है यही चीज थी जो जॉज भी इसावेला को कहता था जॉज की वाइफ कहती है कि मै में भी जब यंग थी तो तुम्हारी जैसे ही दिखती थी अगर हम इसे फेसे एनलाइज करें तो जॉज अपनी यंग वाइफ को याद करता था इसाबेला के साथ पहले कभी भी वो इंटिमेट नहीं हुआ था उसे सिर्फ वो सहलाता रहता था उसे देखता रहता था जब व मुझे रूम देखना था इसाबेला भी यही चाहती थी उसके पास आकर उसे लेटने की लिखेती है जिस तरह से जॉज इसाबेला को सहलाता था उसी तरह से वाइफ पी इसाबेला को सहला कर उसे सुरा देती है इसाबेला जब उठी तो जॉज की वाइफ वहां से चली वो कौन थी। इसके बाद George जाय करता था। जब उसने Isabella को देखा, तो उसे उसका reason पता चल गया। शायद George और उसकी wife की relationship जिसे पहली थी वैसी नहीं रही। वो अपनी wife को miss करता था। Isabella में भी उसे अपनी wife दिखी। जोज की तरह इसावेला को सहला कर वो अब इस situation से move on कर गए इसावेला के ending के बारे में हम बात करें जोज के मर जाने के बाद वो भी disturb हो चुकी थी उसके बाद उसकी relationship होई है पर सही से closure नहीं मिला था जोज की wife से मिलने के बाद उसे भी शायद closure मिल चुका है इसावेला के बारे में आपको बहुत सारी चीज़े कलद लग सकती है और वो थी गलत एक fact ये भी है यूँ एक teenager थी इस age में हर कोई अपने आपको ढूणने की कोशिश करता है सबका process अलग है उसका भी इसी तरीके से एक गलत अजीव सा अप्रोच था इसी तरह से movie end होती है और आज का वीडियो हम यही खतम करते है और आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आद रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिविशन आइकोन दबाना है मत भूले हम भी से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक ले थैंक्यू और आप हमने आपका खैर रखिया